bastar के 4000 वर्ग किलोमीटर जंगल के बीच में जो क्षेत्र है जिसे Abujhmad कहा जाता है, और उस Abujhmad में दंडामी माड़िया और अबूझमाड़ियाओं की निवास का स्थान है। आज भी कहा जाता है कि Abujhmad जिसे बूझा ना गया हो, अबूझ जिसे बूझा ना गया हो, और माड़ मतलब जंगल, वह जंगल जिसे बूझा ना गया हो। लेकिन इस जंगल के अंदर ये जो संस्कृति है इतनी खूबसूरत है, इतनी कलाकृति के साथ भरी हुई है कि जितना आप इसे समझने की कोशिश करेंगे आपके अंदर और ज़्यादा रुचि आने लगेगी। तो आज हम आपको अबूझमाड़ियों की एक और संस्कृति से परिचित करवाएंगे। नमस्कार, मैं विकास तिवारी हूं और आप Bastar Talkies देख रहे हैं। Bastar Talkies में दरअसल कई दफ़े मैं हमेशा सुनता था हर किसी के मुंह से कि Abujhmad के अंदर एक gotul चलता है, और gotul को लेकर लोगों के मन में तरह तरह के सवाल थे, और जो लोग हल्का फुल्का जो भी जिस तरीके से जानते हैं, तो कई लोगों के मुंह से मैंने सुना था कि gotul मतलब वो स्थान जहाँ पे युवा लड़की और लड़कियाँ आते हैं और लड़के जो हैं उसमें और नाच गाना करते हैं और यहीं से वे प्रेम विवाह भी कर लेते हैं, यही gotul है। तो आज जब मैं यहाँ पे Abujhmad के बहुत अंदर किसी एक गांव में हूँ और जब मैंने सोचा कि gotul को समझा जाए तो मैं एक gotul में पहुँचा हुआ हूँ। अब आप देखिए कि gotul की सबसे खूबसूरत इस कलाकारी और कलाकृति को देखिए। ये एक लकड़ी के पिल्लर में इस कलाकृति को यहीं के एक किसी ग्रामीण ने, जिसकी अब मौत हो चुकी है, उन्होंने बनाया है। अब आप सोचिए कि कितना खूबसूरत एक ही लकड़ी के पिल्लर में, और ये देखिए कि किस तरह से ये कलाकारी है कि लकड़ी के अंदर ही इन्होंने ये बॉल नुमा लकड़ी का एक जो है संरचना तैयार किया है। ये भी इसी लकड़ी का हिस्सा है। अब आप सोचिए कि जो लोग पढ़े लिखे भी नहीं हैं, क्योंकि यहाँ पे ना स्कूल है, ना आश्रम है, ना इनके पास वोटर आईडी कार्ड है, लेकिन उसके बावजूद उनका दिमाग कितना शार्प है कि इसको किस तरह से कितनी खूबसूरती से उन्होंने बनाया। खैर, ये अकेला पिल्लर जो है ये आपको बताएगा कि Abujhmad के अंदर रहने वाले अबूझमाड़ियों की कलाकृति, उनकी परंपरा इसी तरह से खूबसूरत है। इसको इसी तरह से देखने समझने की ज़रूरत है और उसके बाद इसको लेकर आपको अपने विचार व्यक्त करना चाहिए। खैर, मैं आपको gotul दिखाता हूँ। ये वो gotul है जिसे आप लोग हमेशा सुनते आए होंगे, और अभी चूँकि सुबह का समय है तो यहाँ आपको युवा नज़र नहीं आएंगे। अगर आप यहाँ पे देर शाम पहुँचेंगे लगभग सात से आठ बजे के बीच, तब आपको यहाँ पे बड़ी संख्या में युवक और युवतियाँ मिलेंगी जो यहाँ पे नाच गाना करेंगे। फिर युवतियाँ बताया जाते हैं कि घर चली जाती हैं और युवक यहीं रात बिताते हैं। लेकिन gotul का काम सिर्फ इतना ही नहीं है।
जो प्रेम विवाह वाली भी बात थी वो भी होता है, लेकिन केवल gotul मतलब इतना ही नहीं। gotul को लेकर मैंने अभी जब ग्रामीणों से बातचीत की तो इन्होंने बताया दरअसल gotul गांव का एक कार्यालय है। मतलब अगर यहाँ पे कोई गांव का झगड़ा हो जाए तो उसका समाधान gotul में होगा। गांव को लेकर अगर कोई निर्णय लेना हो तो उसका निर्णय लेने के लिए सारे ग्रामीणों की बैठक gotul में होगी। कोई अधिकारी बाहर से आए या डॉक्टर आए तो gotul ही आएगा। मतलब गांव को लेकर किसी भी क्रियाकलाप को लेकर अगर कोई काम होगा तो gotul में होगा। कुल मिलाकर gotul केवल नाच गाना और प्रेम के लिए केंद्र नहीं है, gotul सारे समस्याओं का समाधान है जहाँ ग्रामीण पहुँचते हैं। ऐसे ही है ना दादा? तो gotul को लेके आप थोड़ा सा बताएं, फिर दादा से भी बात करेंगे, पुराने आदमी हैं, कि और क्या-क्या होता है gotul में।
Gotul में यहाँ होता है यही शा, शाम को आठ बजे से जमा जमा होते हैं।
हम्म।
उसके बाद जमा होके पूरा लड़की लड़का लोग जमा होते हैं, युवक लोग।
हम्म।
तो यहाँ कुछ गाना भी चलाते हैं तो मंदिर भी खेलते हैं वो त्योहार बनाने से।
हम्म। हम्म। हम्म।
और तैयार नहीं होने से यहाँ का gotul का काम है कि कुछ शादी होने से भी यहाँ भी खेलते हैं और झगड़ा होने से भी यहाँ झगड़ा होने का पंच भी यहाँ निपटाते हैं ये gotul में।
अच्छा। हम्म, हम्म।
और सुबह gotul में बैठते हैं, डोकरा लोग जमा होते हैं।
हम्म।
आज कहाँ जाएंगे, कल क्या काम करेंगे, वहाँ चर्चा कर रही हैं।
अच्छा।
चर्चा करके फिर ये काम में आ जाएंगे बोल के पूरा यानी यहाँ से निकालते हैं सुबह।
हम्म, हम्म।
फिर खाना वाना खा के फिर काम में भिड़ते हैं।
तो ये जो लड़के लड़की शाम को आते हैं तो इन लोग शादी वादी भी कर लेते हैं बोलते हैं, क्या है उसका कहानी?
यहाँ gotul में शादी उदी नहीं नहीं करते हैं।
हम्म। पसंद करते हैं किसी?
और ऐसी वो पसंद भी यहाँ नहीं नहीं चलता है।
हम्म।
ऐसी सिर्फ भाई बहनों जैसा है, यहाँ मिला के ऐसे खेलते हैं कूदते हैं बस।
नहीं तो यहाँ अगर कोई लड़का किसी लड़की को पसंद कर लिया तो शादी कर सकता है कि नहीं उससे फिर?
हाँ, पसंद करने से वो भी शादी करते हैं।
फिर गांव वालों घर वालों का ऑब्जेक्शन नहीं होता उससे? कोई मना नहीं करता?
उससे मना होता है।
हम्म।
ऐसी क्योंकि और भैया और बहन के साथ ऐसी पसंद करने से वो भी गलत होता है। उसको पूरे डोकरा लोग जमा होके उसको मीटिंग भी करते हैं यहीं पे।
अच्छा, अगर मान लो ऐसा कुछ हो गया तो तो ये भी है। बुजुर्ग हैं, इनसे हालांकि गोंडी में बताएंगे। रंजीत थोड़ा इनसे पूछो कि gotul जो है, रंजीत हमारे दुभाषिया हैं, हमारे साथ हैं, पथ प्रदर्शक हैं, तो इनसे पूछो कि gotul इसको बनाने के लिए क्या सोच था, क्यों बनाया गया था gotul?
हम्म।
पूछो गोंडी में।
गोटोली का बारह मतलब बातल सोचते तो।
Gotul माटू बाताय बरा मीटिंग बातां कीतेके अदे कागसड़ता मरमिना वड़कना बात माटू gotul तेन वड़कीनु।
हम्म। हम्म।
gotul तगाने डोकरा लोर ले माड़ मुइतुर मुइतुर जमासी बचोटिंग कक्सड़ की काल मरमिंग बसके की कलिंजो माटी गन वड़कीनु gotul तगाने माविद्या ऑफ़िस ले मंता गोटोली।
हम्म।
क्या बोलो?
ये बोल रहे हैं कि जैसे शादी हो और बिहाव या मरनी घर, जब मरनी काम भी होने से यहाँ पूरा क्लियर करते हैं, उसके बाद फिर जाते हैं बोल रहे हैं।
अच्छा।
जो भी काम होता है यहाँ हर चीज़ होता है, देव काम हो, देव काम, देव जहीं देव का काम भी होगा तो पूरा पहले यहाँ निर्णय लेंगे, उसके बाद देव का काम चालू करेंगे।
हम्म। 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 अच्छा। अच्छा।
पूरे सियान लोग बैठेंगे, सियान गांव के जो सदस्य हैं उन लोग पूरा gotul में बैठेंगे।
हम्म। हम्म।
ऑफिस है हमारा बोल रहे हैं।
अच्छा, ये ये पूछो कि जैसे जो लड़के लड़की यहाँ नाचते हैं तो उसमें क्या उन लोग आपस में पसंद कर लेते हैं, शादी वाला है क्या है वाला सिस्टम, थोड़ा सा पूछो।
हम्म। जैसे का पिलांग पे कर मर्जी आते के मतलब पसंद की तक बर मरमिंग आए तोरेगा।
इगा पसंद की तिके मरमिंग आयतुर मति बेसे वाई कनितिक मरमिंग आयतुर मति इगा मरमिंग आयोर लोन मरमिंग आयतुर।
लो तक। हम्म।
अदबरा इगा पसंद की दिने तलोता पेना गंजी वड़की नंतान विचार की इतना नितिके ताना विचार ताल की तुर पेकना विचारी।
हम्म। हम्म।
हसके इंगो इत्तिके मरमिंग की तुर मति gotul तक मरमिंग के बोर लोन मरमिंग की तुर।
हम्म।
क्या बोले?
या जैसे यहाँ पसंद भी करते हैं ना तो फिर माँ बाप के यहाँ दोनों को, लड़की को भी पूछते हैं और लड़का को भी।
हम्म। अच्छा।
हाँ, तुम लोग पसंद करते हो तो एक दूसरे को पसंद करते हो, तो बीच में अगर धोखा दोगे तो लड़की अगर गलत करेगी तो लड़की भरपाई करेगी। हाँ, मतलब जुर्माना जो भी लेंगे सियान लोग निर्णय लेंगे ना, तो लड़का गलत करे छोड़ना वोड़ना करेगा तो वो उनको देगा इनका खर्चा, सियान लोगों का जो बैठक है, पंच लोग बैठते हैं ना उस बीच में।
क्या भरपाई करेगी? अच्छा। हाँ हाँ। हाँ। अच्छा। हम्म। तो बैठक भी यही होगा gotul में?
हाँ, gotul में ही होगा बैठक।
फिर वो जुर्माना तय किया जाएगा।
हाँ, जुर्माना तय किया जाएगा।
तो कभी ऐसा हुआ है, पूछो तो, कि किसी को जुर्माना यहाँ गांव में लगाए हो ऐसे?
जैसे बस के बोने अदरा मातो और
आता इरसा मूंड मूंड आता मूंड नालुंग आता अद्रम जुर्बना।
जुर्माना। हाँ।
पिल्लना गलत पेकना गलत आते आईते इगन माडे तनु।
हम्म। तीन बार हुआ, तीन बार गलती हुआ है बोल रहे हैं।
अच्छा।
आ, मतलब यहीं पर निपटाए।
कितना जुर्माना लगा है?
बचन इतिर
अदे ती तनु तनले कायता कोंदा पद्दी कंडी मेंड्रेन कंडी नूका जुर्बना लेका मीटी द्रम गलत गलत तैते कद्रम की नो गलत लेवे के कमी आयता।
ती तनु तनु। हाँ। हम्म। हम्म, बचन कम।
क्या क्या जुर्माना लगा है?
मतलब यहाँ पूरे गांव वाले बैठ के बरा हो बकरा हो वो लेते हैं, चावल दारू उतना को मतलब वो सामने वाला देगा जो गलती करेगा वो।
हम्म। हम्म। अच्छा।
फिर
और गलती क्या किया था?
बहन और भैया।
वो वो गलती किया था, भाई बहन में से उनको प्यार हुआ था।
अच्छा।
तो इन गाँव वालों को सक्षम नहीं था कि ऐसा गलत है, हमारे सियान समय से भी ऐसा नहीं है बोले, तो इस वजह से उनको जुर्माना लिए।
हम्म। हम्म।
तो फिर वो सारे सामान ना फिर यहीं gotul में बनता है। उसके बाद मतलब जितना भी देते हैं।
क्या चीज़? जो हाँ जो जुर्माना में।
हाँ जुर्माना में। और फिर वो जो पचास रुपये इक्यावन रुपये कितना फिर वो समाज के लिए समिति के लिए रहता है।
अच्छा। इक्यावन रुपया?
हाँ।
मात्र इक्यावन रुपया।
हाँ जब उसके बाद तो खर्चा देते हैं ना,
खर्चा कितना देते हैं?
खाना जैसे बढ़ा देंगे।
अच्छा खर्चा में ये सब सामान देंगे, पैसा नहीं देंगे।
हाँ सामान देते हैं, नहीं वो बढ़ा देंगे, बकरा दें।
ठीक है। तो तीन बार गलती हुआ है यहाँ पे?
हाँ तीन जन से हुआ है।
तीनों से यही गलती हुआ?
हाँ मूवी ऐसा है गलती वो इसी
पूछो एक बार, तुम ही बात।
गदरा नाम है।
वाला तीनों से इसी वाला भाई भाई बहन वाला।
भाई बहन कभी ऐसा गलती नहीं हुआ कि कोई शादी करने के बाद फिर छोड़ दिया ऐसे टाइप का?
बस के आ न ले लगा नहीं है वैसा नहीं हुआ।
जो एक बार शादी कर लिया तो देखिए ये भी एक कितनी खूबसूरत प्रथा है।
आ, कर लिया।
और कहा जाता है ना कि बड़े बुजुर्ग ही समाज की जो है एक नींव होते हैं और एक पिलर होते हैं जो संभाल के रखते हैं, उसी खूबसूरत पिलर की तरह। तो ये भी बुजुर्ग हैं, इन्होंने बताया कि किस तरह से यहाँ पे जो एकदम से कठोर नियम ये है इनका कि अगर कोई गलती होगी तो उस पे सज़ा भी यहीं पे सुनाया जाएगा इसी gotul में। समाधान भी है तो सज़ा भी इसी gotul में है। ये नहीं कि सिर्फ प्रेम और विलास के लिए ये जगह है। कई लोगों के मुंह से मैंने सुना था कि gotul में ही प्रेम संबंध भी बनाए जाते हैं, तो उसको भी यहाँ के ग्रामीणों ने खारिज किया है कि ऐसा नहीं है, केवल यहाँ पे लड़कियाँ लड़कों को या लड़के लड़कियों को आपस में पसंद कर सकते हैं। अगर पसंद कर लिए तो उनके विवाह से पहले उनसे पूछताछ की जाती है गांव वालों के सामने और इसी gotul में परिवार वालों के सामने, और रजामंदी के बाद फिर उनका विवाह किया जाता है। और सोचिए कितना खूबसूरत है कि आज तक इस gotul से जितने भी शादी जितनी भी शादियां हुई हैं वो शादियां आज तक टूटी नहीं हैं। हाँ, गलती ज़रूर हुई है कि गलती से अगर एक ही कुटुंब के हों, भाई बहन हो और उनके बीच प्रेम हो जाए तो उन्हें फिर सज़ा भी सुनाई जाती है। लेकिन gotul सिर्फ प्रेम के लिए नहीं है, gotul समस्या का समाधान है। gotul गांव का एक वो कार्यालय है जहां आने के बाद ग्रामीणों की सारे समस्याओं के समाधान ढूंढे जाते हैं, एकजुट होकर मिलकर। किसी का भी समाज समस्या हो, पूरा गांव यहाँ एकत्रित होगा, चर्चा होगा और उस पर जो सबसे बेस्ट निर्णय होगा उस पर फिर अमल किया जाएगा। तो ये bastar के अबूझमाड़ियों की खूबसूरती है। Abujhmad के gotul की ये भी एक कहानी है, सच्चाई है। और भी अलग-अलग कहानी को अलग-अलग वीडियो के माध्यम से मैं आपको बताने की कोशिश करूंगा। अगर आपको लगे कि इन सब छोटी सच्चाइयों को बहुत सीधे और सपाट तरीके से समझना चाहिए तो आप Bastar Talkies को सब्सक्राइब कर सकते हैं। धन्यवाद।